हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Pharma एजुकेशन यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं चैप्टर थ्री के बारे में। आप यहाँ पे देख सकते हैं साथियों, pharmacognosy chapter three, quality control and crude drugs. Crude drugs की जो क्वालिटी है हम उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कौन-कौन से मेथड हैं क्रूड ड्रग की क्वालिटी को कंट्रोल कर, करने के लिए। तो आज हम इसी टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, चैप्टर थ्री है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और लाइक करना मत भूलिए। चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के अपने टॉपिक को। एडल्ट्रेशन ऑफ क्या होता है? एडल्ट्रेशन ऑफ ड्रग, यानी ड्रग, ड्रग में किसकी किसकी मिलावट है उसको हम कहते हैं एडल्ट्रेशन ऑफ ड्रग। एडल्ट्रेशन का मतलब होता है मिलावट। क्या होता है? मिलावट। The term adulteration is defined as the substitution original crude drugs partially. मतलब कहने का है कि एडल्ट्रेशन एक ऐसा टर्म है जिसको हम डिफाइन कर सकते हैं कि ओरिजिनल, ओरिजिनल ड्रग्स में कुछ ड्रग्स को क्या हो, मिलावट हो, उसी को हम कहते हैं एडल्ट्रेशन। क्या कहते हैं? Adulteration. Adulteration terms, adulteration terms is defined as, उसको ऐसे परिभाषित किया जाता है कि सब्सटीट्यूटिंग ओरिजिनल क्रूड, जो भी ओरिजिनल क्रूड, क्रूड ड्रग्स हैं उसमें कुछ पार्शली मिक्स्ड हो। ठीक है, अगर हम सेकेंड पॉइंट की बात करते हैं, इस पॉइंट की wholly with other similar looking substance, कुल मिलाकर मतलब जो भी पूरे ड्रग्स हों वो सिमिलर उसी तरीके से दिखें और दिखाई पड़े। ठीक है, अगर हम तीसरे पॉइंट की बात करते हैं, टाइप्स ऑफ एडल्ट्रेशन। एडल्ट्रेशन मतलब मिलावट कितनी प्रकार की हो सकती है, उसके टाइप हैं, तो उसके दो टाइप हैं। एडल्ट्रेशन में बी ऑफ टू टाइप्स। कितने टाइप्स के हैं? दो टाइप्स के। अब कौन-कौन से हैं उनके हम समझते हैं बारी-बारी से। पहला है यूनिट, यूनिट, यूनिटेशनल एडल्ट्रेशन। यूनिटेशनल एडल्ट्रेशन इसका मतलब क्या होता है, चलिए समझते हैं। ठीक है, यूनिटेशनल का मतलब होता है कि जिसमें हमें कुछ अलग सा दिखाई ना पड़े। ठीक है, क्या हो, अलग सा दिखाई ना पड़े, कुछ भी हम मिलावट करें उसमें कोई अलग ना हो। ठीक है, और क्या क्या कारण भी हो सकते हैं उसमें कि वो अलग नहीं दिखेगा, तो वो सब चीज़ें हम यहाँ पे देखने वाले हैं। It occurs without any bad intentions of manufacturing और supplies. Uni, unintentional adulterations may be due to various reasons. It occurs without, यह पाया जाता है या बिना किसी any bad intentions of manufacturing, बिना किसी प्रोसेस की। ठीक है, या क्या होता है, बिना किसी प्रोसेस के पाया जाता है। ठीक है, अब इसको हम समझने वाले हैं यहाँ पे, ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, it occurs without any bad intention of manufacturing, बिना बैड इंटेंशन मैन्युफैक्चरिंग के अकॉर्डिंग ये पाया जाता है। यह सप्लाई एडल्ट्रेशंस में भी और सप्लाई करने के इसके अनेक प्रकार के अलग-अलग रीजंस हो सकते हैं, जैसे कन्फ्यूजन्स इन वर्निकुलर नेम्स, उसके वर्निकुलर नेम्स से आपको कन्फ्यूजन हो जाएगा। Lack of knowledge about authentic source, मतलब अगर हम किस सोर्स से जो ड्रग्स पाए जाते हैं उसकी हमें जानकारी नहीं है या उसकी जानकारी में जो भी कमी है उसके कारण क्या हो जाएंगे, उनको हम पहचान नहीं पाएंगे कि उसमें क्या-क्या मिलावट है। ठीक है, तीसरा है सिमिलर इन मॉर्फोलॉजी, अगर सभी मॉर्फोलॉजी सेम है, मॉर्फोलॉजी का मतलब होता है स्ट्रक्चरल, जो भी बनावट है अगर सभी ड्रग्स के सेम है तो उनको आइडेंटिफाई कर पाना बहुत ही मुश्किल है। लैक ऑफ ऑथेंटिक प्लांट्स, अगर जो भी ऑथेंटिक प्लांट्स है उनकी अगर कमी होती है तो भी हम उसके ड्रग्स को पहचान नहीं पाएंगे कि इसमें क्या-क्या मिलावट है। सिमिलरिटी इन कलर, अगर हम ड्रग्स के कलर को सिमिलर रखेंगे तो भी उसमें हमें मिलावट को पहचानने में बहुत ही प्रॉब्लम्स होंगी। केयरलेस कलेक्शंस, अगर हम केयर सावधानी पूर्वक कलेक्शंस ड्रग का नहीं करते हैं तो उसमें भी हमें मिलावट देखने को मिलेगी। और भी अननोन रीजंस हो सकते हैं जो हमें ऐसे रीजंस हैं जो पता नहीं है। तो I hope आपको यूनिटेंशनल एडल्ट्रेशन समझ में आ गया होगा। अब मैं आगे बढ़ता हूँ, इंटरनेशनल एडल्ट्रेशन। ठीक है, इंटरनेशनल एडल्ट्रेशन में भी due to the following reasons, जो अंतर्राष्ट्रीय मिलावटें होती हैं उनके बारे में हम यहाँ पे कुछ समझने वाले हैं। इंटर ओ सॉरी इंटरटेशनल है, ठीक है, इंटरनेशनल नहीं है, इंटरटेंशनल है अडल्ट्रेशंस, ठीक है, जो आंतरिक रूप से इसमें कुछ मिलावट होती है उसके बारे में, जैसे क्या-क्या हो सकता है यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। जैसे पहला है एडल्ट्रेशंस यूजिंग मैन्युफैक्चर्ड सब्सटेंस, अगर हम कोई भी मैन्युफैक्चर्ड कर रहे हैं सब्सटेंस को तो उसमें हम एडल्ट्रेशन करेंगे, यानी हम उसमें कुछ ना कुछ मिलाएंगे तभी हमारा आगे प्रोडक्ट बनेगा। Substitutions using inferior commercial varieties, अनेकों प्रकार की हम इसमें कमर्शियल वैरायटीज़ को यूज करेंगे। Substituting using exhausted drugs, sorry, ऐसे ड्रग्स जो उसके साथ एग्जिस्ट कर सके, उसके साथ घुल मिल सके, हम उसी ड्रग को यूज करते हैं, ठीक है। Adulteration using the vegetative part of the plant, same plants, अगर जिस प्लांट से जो भी ड्रग निकाला जा रहा है उसी, उसी प्लांट के सेम वेजिटेटिव पार्ट से कुछ ड्रग्स निकाल करके अगर हम उसमें मिलाते हैं, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, इंटे-, इंटेंशनल एडल्ट्रेशन। अब एडिशन ऑफ टॉक्सिक मटेरियल्स, अगर हम उसमें कुछ ऐड, ऐड करते हैं टॉक्सिक मटेरियल के बारे में, ठीक है, या टॉक्सिक मटेरियल का मिश्रण करना, एडल्ट्रेशन ऑफ पाउडर, पाउडर का मिश्रण करना, एडल्ट्रेशन ऑफ सिंथेटिक प्रिंसिपल्स, उसमें से जो भी कुछ अगर उसके मैन्युफैक्चरिंग के जो प्रोसेस हैं उसमें कुछ हम प्रिंसिपल, अ, ऐड कर रहे हैं, अ, सिंथेटिक टाइप्स के, ठीक है, सिंथेसिस करने वाले, तो ये सब इंटेंशनल एडल्ट्रेशन के अंतर्गत आते हैं। ये सारे रीजन्स हो सकते हैं जिनको हम आइडेंटिफाई कर पाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। अब इवैल्यूएशन ऑफ ड्रग, इवैल्यूएशन का मतलब होता है जो अडल्ट्रेशंस के बाद, ठीक है, जो ड्रग का विकास हुआ है उसमें क्या-क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं, उनको हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, उनकी क्वालिटी को कैसे हम कंट्रोल करते हैं, उनकी क्वालिटी को हम कैसे पता करते हैं, उनमें हम, अ, कैसे, अ, नेचर ऑफ एडल्ट्रेशन है, किस प्रकार की मिलावट वहाँ पे की गई है ड्रग्स में, हम कैसे उसको आइडेंटिफाई करते हैं, ये सब कारण यहाँ पे आपको बताए गए हैं। बात समझ में आ रही होगी। इवेल्युएशन ऑफ ड्रग एडल्ट्रेशन मतलब, अ, ड्रग के जो भी इवेल्युएशन है उसको समझते हैं। Evaluation of drug means confirmation और identify and determine it, it is the quality and purify. Evaluation of drugs यानी जो भी ड्रग्स का विकास हुआ है उसमें या उसकी जो भी, अ, मॉडिफाइंग हुई है उसमें कितनी क्वांटिटी मिक्स्ड है और वह कितना प्यूरिफाई है, ठीक है, उसी को हम कहते हैं इवैल्यूएशन ऑफ ड्रग। क्या कहते हैं? Evaluation of drug adulteration. अगर हम उसमें कुछ मिलाते भी हैं तो उसमें कितनी उसकी मात्रा मिली हुई है और कितना वह प्यूरिफाई है, यानी कितना वह शुद्ध है। And detect the nature of adulteration, और उसमें किस प्रकार की मिलावट की गई है उसको भी पहचानना यहाँ पर क्या कहलाता है, evaluation of drug adulteration. The evaluation of drug, drug या crude drug is necessary because of following nature, nature reasons. The evaluation of crude drugs, यहाँ पे जो भी क्रूड ड्रग्स का इवेल्युएशन हो रहा है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके अनेक नीचे कारण दिए गए हैं, जैसे role in identification of botanical source, botanical source का क्या करना, पता कर पाना, ये एक रोल है, ठीक है। वेरिएशन इन बायोटॉनिक्स, बायोटॉनिक्स में अनेक अलग अलग प्रकार की क्या वेरिएशंस हैं, विविधताएं हैं। Quality control of crude drugs material, quality control करना क्रूड ड्रग्स के जो भी मटेरियल्स हैं उनकी।
उसके बाद है आइडेंटिफिकेशन ऑफ कॉमन एडल्ट्रेशन, उसमें जो भी सामान्य प्रकार से ये कॉमन रूप से, ठीक है, कॉमन रूप से उसमें जो भी मिलावट की गई है उसकी आइडेंटिफाई कर पाना, ठीक है। उसके बाद है अगला safe, safety assistant documentation, documentation for the taxonomical activity. अगर उसमें जो भी टैक्सोनॉमिकल उसकी एक्टिविटी है उसका एक व्यवस्थित और सुरक्षित क्या होता है, असेसमेंट डॉक्यू, डॉक्यूमेंटेशन होता है, ठीक है, कि उसमें कैसे हमें एक्टिविटी देखने को मिल रही है, उसकी टैक्सोनॉमिकल, मॉर्फोलॉजिकल और केमिकल, उसकी कैसे हमें एक्टिविटी देखने को मिल रही है, तो उसका पूरा हमें एक रिकॉर्ड, सुरक्षित रिकॉर्ड होना चाहिए, ठीक है। तभी तो हम उसमें आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि उसकी कितनी क्वालिटी मिलाने पर कितनी प्योरिटी आती है या उसका नेचर किस तरीके से चेंज हो रहा है। बात समझ में आ रही होगी। स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ क्रूड ड्रग्स, अब हम क्रूड ड्रग्स को कैसे उसको स्टैंडर्डाइजेशन करते हैं, मतलब उसको स्टैंडर्ड बनाते हैं, वह भी यहाँ पर क्या कहलाता है, इवेल्युएशन का एक पार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। अब मैं आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं method of evaluation of crude drugs, हम किस किस तरीके से इवैल्यूएशन कर सकते हैं क्रूड ड्रग के अंतर्गत। तो जो है हमारा चार तरीके से है, देख सकते हैं, मॉर्फोलॉजिकल या ऑर्गेनोलेप्टिक इवैल्यूएशन, ठीक है, दूसरा है माइक्रोस्कोपिक इवैल्यूएशन, तीसरा है फिजिकल इवैल्यूएशन, चौथा है केमिकल इवैल्यूएशन और पांचवा है बायोलॉजिकल इवैल्यूएशन। मतलब मॉर्फोलॉजिकल इवैल्यूएशन का मतलब होता है कि क्रूड ड्रग्स जितने भी हैं अगर हम उसके एक्सटर्नल संरचना को देख करके हम उसको आइडेंटिफाई कर पाते हैं, उसकी क्वालिटी को आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई कर पाते हैं, पता कर पाते हैं और उसकी जो प्योरिटी है उसको हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं, या फिर नेचर ऑफ एडल्ट्रेशन, अगर जो मिलावट की जो प्रकृति है अगर हम उसको आइडेंटिफाई कर पाते हैं, तो यहाँ पे वो सब चीज़ें बात किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई होंगी। अगर अब मैं बात करता हूँ माइक्रोस्कोपिक इवैल्यूएशन, माइक्रोस्कोपिक इवैल्यूएशन को सब समझेंगे, ठीक है, फिर फिजिकल इवैल्यूएशन हो जाएगा, केमिकल इवैल्यूएशन हो जाएगा और बायोलॉजिकल इवैल्यूएशन हो जाएगा। अब मैं बारी बारी से आज यहाँ पर सिर्फ दो के बारे में समझाने वाला हूँ और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, मुझे बार बार कहना ना पड़े। अब दोस्तों मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ फिजिकल इवैल्यूएशन के बारे में। तो physical standard are the determined the drugs where possible, ऐसा मतलब उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी को हम ये देख सकते हैं कि यह ड्रग हमें कहाँ पर प्राप्त हो सकता है, मिल पाना इसका संभव है। They may help evaluation specific with reference to specific gravity, density, optic, rotational refractive index, melting points, viscosity and solubility in different solvent. मतलब कहने का यहाँ पे ये है कि जो अभी हमारे फिजिकल उसके अगर ड्रग्स में इवैल्यूएशन हो रहा है तो उसकी मेल्टिंग पॉइंट कितना है, विस्कोसिटी कितनी है, सॉल्युबिलिटी कितनी है सॉल्वेंट की, वो कितने तरीके से मूव कर रहा है, उसमें कितने इंडेक्स हैं, इंडेक्स का मतलब उसका कितना ब्यौरा है, वो ऑप्टिकल कैसे है, उसका डेंसिटी कितनी है, वो ग्रेविटी में क्या काम कैसे अपना इफेक्ट शो करता है। तो ये सब चीज़ें उसकी हमारे फिजिकल इवैल्यूएशन के अंतर्गत रखा गया है। आई बात समझ में साथियों? चलिए इतने पॉइंट्स आप याद रखिए। अब मैं बात करता हूँ केमिकल इवैल्यूएशन। केमिकल इवैल्यूएशन में क्या होता है साथियों, केमिकल से कंपैरिजन किया जाता है of different chemical test and chemical assay, ठीक है। Chemical comparison of comprises of different chemical test, अलग अलग प्रकार के जो भी केमिकल टेस्ट होते हैं और उनके जो एनालिसिस होते हैं उनमें हम क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। उससे हमें यह पता चलता है कि हमारे जो भी सॉल्यूशंस हैं, जो भी टेस्ट हैं, उसमें कितना आइसोलेशन की क्वांटिटी है, कितना वो प्योरीफाई है, कितना उसकी क्या चीज़ें उसमें प्रेजेंट हैं, ये सब चीज़ें हम क्या करते हैं, केमिकल इवेल्युएशन से उसकी आइडेंटिफिकेशन करते हैं। आप active constituent or chemicals method of evaluation, quantitative chemicals test such as acid value, spon-, saponification value, and it also help in proper identification of various of crude drugs. और उसके जो भी अलग-अलग क्रूड ड्रग्स के वेरिएशंस हैं उसकी हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं केमिकल्स की इवैल्यूएशन के अंतर्गत। तो I hope आपको केमिकल इवैल्यूएशन समझ में आ गया होगा। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे biological evaluation. The estimation, estimation of potency of crude drugs is done by means of its effect on living organisms like bacteria, fungal growth or animal tissues or interiors animals. It called the bioassay. Bioassay का मतलब होता है, बायो, बायो इवेल्युएशन का मतलब होता है या बायोलॉजिकल इवेल्युएशन का मतलब होता है कि ऐसे क्रूड ड्रग्स जिनका, जिनकी पोटेंसी क्या हो, पता हो, ठीक है, जो बॉडी पर इफेक्ट कितना दिखा सकते हैं ऑन लिविंग ऑर्गेनिजम्स पर, ठीक है, कि और लाइक जैसे bacteria, fungi grow on animal tissue, जो एनिमल टिश्यू पर क्या होते हैं, ग्रो हो जाते हैं और इस तरीके से वो, अ, क्या कहते हैं, inter entry, entities by animals is called bioassay. Bioassay is measure of the sample being testing capable for producing a biological effect as the as that of standard preparation. उसकी हम स्टैंडर्ड प्रिपरेशन करते हैं और उसकी टेस्ट प्रिपरेशन करते हैं, उसके बाद हम उसको आइडेंटिफाई करते हैं। तो I hope मैंने आपको तीन इवैल्यूएशन अच्छे से हिंदी में समझा दिया है, आपको समझ में आ गया होगा। तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. जय हिंद, जय भारत।